नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel answerdekho पर। देखिए, बात कर रहे हैं हम काउंटिंग फिगर्स के बारे में और ये हमारा पार्ट दो है, क्योंकि पार्ट एक में हमने बताया था आपको Square के अंदर किस तरीके से Triangles को गिना जाता है, जो कि बेसिक तरीके से बताया था और बहुत ही शॉर्ट ट्रिक इजीली आपको कर सकते हैं, उसको आप एक बार ज़रूर देखें। और अब बात कर रहे हैं हम यहाँ पर स्क्वायर्स में Square काउंटिंग, rectangle काउंटिंग, आपके आपके क्वाड्रेटर इनको काउंटिंग करवा रहे हैं और आपके Triangles के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज आपका आज का एक क्वेश्चन है जो कि लास्ट वीडियोस में हमने आपको बताया था कि किस तरीके से Square के अंदर आपको Triangles को काउंट करना होता है। तो आज उसी से रिलेट अब एक क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं, इसका आंसर आपको जरूर बताना है। तो हमें कमेंट बॉक्स में जाके जरूर बताएं इसके अंदर Triangles कितने हैं, how many triangles in this figure. तो आपको ये जो बताना है कि इसके अंदर कितने triangle होंगे। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो है अपना Square काउंटिंग के बारे कि, कि Square काउंटिंग किस तरीके से की जाती है अगर कोई आपको Square दिया गया हो। तो देखिए, यहाँ पर Square को हमें Square की बेसिक आपको पता होगा कि Square हमेशा भुजाओं के बारे में बात करते हैं, Square की चारों भुजाएं समान होती हैं, तो Square होगा, चारों भुजाएं समान होती हैं। अब बात करते हैं कि आपको जो डायग्राम दिया गया है, पहला एक नंबर का जो डायग्राम है इसमें हम देखते हैं तो यहाँ पर देखिए ये जो बनेगा ये एक rectangle बनेगा, ना कि एक Square बनेगा। तो ये Square है, एक कंप्लीट एक Square ये है आपका, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसमें Square कितने हो गए, varg कितने होंगे इसमें, एक, ठीक है। दूसरा देखते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जो ये Square दिख रहा है तो ये एक पूरा Square है, एक छोटा Square दिख रहा है। तो ऐसे अगर एक दो तीन चार और ये कंप्लीट जो होगा ये पूरा एक, तो इसका हो जाएगा, इसके अंदर Square varg कितने हो गए आपके, पाँच, ठीक है। आगे देखते हैं, देखिए Square में एक खासियत होती है कि Square की जो भुजाएं हैं और भुजाओं उसके बीच सेंटर से एक लाइन खींची जाती है, तभी जाके आपके कुछ स्क्वायर्स बन सकते हैं। अगर डायगनली अगर लाइन खींचते हैं तो Square नहीं बनेंगे। तो यहाँ अगर आप बात करें तो देखिए आपको अभी जो पहला दूसरे नंबर का जो डायग्राम था उसमें आपको दिख रहा था कि ये पाँच थे, ठीक है। और सबसे पहले इसके अंदर की बात करते हैं तो अंदर एक Square नज़र आ रहा है हमें, ये Square है एक, आपका एक Square नज़र आ रहा है। तो यहाँ एक Square तो आपका ये हो गया। और अगर इस Square को अगर भूल जाते हैं तो ये आपके बाकी के जो आपकी इसमें ये दिख रहे हैं आपको, तो ये आपके पांच Square हो जाएंगे इसमें, तो प्लस के पाँच, तो अब आपका आंसर टोटल कितना हो जाएगा इसमें छः। तो इसमें varg कितने हो गए आपके, छः हो जाएंगे। तो फोर्थ नंबर का डायग्राम देखिए, फोर्थ नंबर का जो डायग्राम है इसमें आप देखिए पहले जैसे आपका जो दिख रहा है यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि इसके अंदर कितने हैं, पाँच। अगला देखते हैं तो अगले वाले में जो है इसमें आपको कितने नज़र आ रहे हैं, पाँच।
और इसके बाद में भी जो है अगला, इसमें भी कितने नजर आ रहे हैं अपने को, पाँच, क्योंकि अंदर की आकृतियों को अगर इन आकृतियों को छोड़ते हुए जाएं हम तो ये बाकी का सेम उसी तरीके से काम करेगा। तो इसका टोटल कितना हो गया, पंद्रह Square, इसमें कितने पंद्रह वर्ग। देखिए अब बात कर रहे हैं कि आपको अगर मान के चलो इस तरीके से आकृति दे दी जाए, जब आपकी इस तरीके से आकृति होंगी तो आप इसमें Square कैसे काउंट करेंगे। Square कैसे काउंट करेंगे तो यहाँ देखिए सबसे पहले ऐसा करेंगे, पांचवी आकृति अगर ये दी गई है तो इसमें आप जब भी, भी इस तरीके से देगा तो आप इनमें नंबर डाल दीजिए। आपको ये तो आपकी पंक्तियाँ हो गई, रॉ हो गई, ये रॉ हो गई आपकी। यहाँ पर बात करते हैं ये कॉलन हो जाएंगे तो इन पे भी नंबर डाल दीजिए। और फिर इसके बाद में आप क्या करेंगे, इसका मल्टीप्लाई इससे कर देंगे। तो आप इसका जब करेंगे, इसको टोटल लिखेंगे तो ये हो जाएगा three into three plus two into two plus one into one बराबर हो जाएगा आपका। जब इसको आप करेंगे तो ये नाइन हो गया, ये फोर हो गया, ये वन हो गया, इसका टोटल हो जाएगा आपका फोर्टीन। इसमें वर्ग कितने हो गए, चौदह वर्ग। अब देखिए कई जो हैं फैकल्टीज़ वगैरह हैं, जो आपके टीचर्स हैं, वो बताते हैं कि भाई अगर ऐसी कोई आकृति आती है तो आप इसको Square Square कर दीजिए, Square कर दीजिए, जोड़ दीजिए। हालांकि किया तो हमने भी वही है, लेकिन अगर ऐसी स्थिति ना होकर कि ये रॉ और जो आपकी कॉलन जो है बराबर ना हो, तब आपको ये Square नहीं करना है। आप ये बस आप इतना याद रखिए कि लास्ट वाले का मल्टीप्लाई जो कर रहे हैं आप, उसके रॉ का लास्ट और कॉलन का लास्ट आपस में मल्टीप्लाई हो रहा है, बस आपको ये चीज़ याद रखनी है। नीचे से स्टार्ट करना है, लास्ट वाले से, रॉ से स्टार्ट करेंगे, कॉलन पे जाएंगे। ऐसे इसमें अगर आप गिनते हैं तो देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार और पाँच, फिर एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पच्चीस, फाइव इंटू फाइव ये हो जाएगा पच्चीस, फिर इसके बाद में सिक्सटीन, फिर नाइन, फिर फोर, फिर आपका हो जाएगा वन। देख लीजिए ये हो जाएगा तीन का मल्टीप्लाई तीन से, दो का मल्टीप्लाई दो से, एक का मल्टीप्लाई एक से। आप इसको जब करेंगे तो सीधा टोटल ये जो होगा तो इसका टोटल करेंगे आप, ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव, इसमें Square हो जाएंगे, फिफ्टी फाइव वर्ग हो जाएंगे। अगला जो है सेवन्थ नंबर का जो डायग्राम है, इसमें फिगर में आपको काउंट करने हैं Square. आप देखिए एक नंबर डाल दीजिए बस रॉ पर, फोर फाइव वन टू थ्री। आप बस लास्ट वाले का मल्टीप्लाई लास्ट से करना है, पंक्ति के लास्ट का कॉलन के लास्ट से, फाइव इंटू थ्री प्लस फिर फोर इंटू टू करेंगे आप, फोर इंटू टू प्लस फिर आप करेंगे थ्री इंटू वन। अब आप जब इसको टोटल करेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह प्लस आठ प्लस तीन, और ये जो होगा तो ट्वेंटी सिक्स इसके अंदर आपके Square हो जाएंगे। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर आपने इसका मल्टीप्लाई तो किया ही नहीं। देखिए आप Square आप गिनेंगे तो आप सीधा सीधा काउंटिंग करिए, एक दो तीन, आप इस तरीके से काउंटिंग करेंगे तो सबसे पहले पंद्रह बनेंगे, फिर उसके बाद में Square देखेंगे, ये वाला Square है एक, फिर ये वाला भी Square है, तो ये आठ Square बन के आएंगे इस तरीके से। फिर उसके बाद में आप देखेंगे कि भाई तीन Square कौन से बन रहे हैं, ये वाला तीन तीन का ग्रुप, एक ये वाला, एक आपका ये हो जाएगा और एक आपका इस तरीके से ये हो जाएगा। तो ये आपके टोटल हैं ट्वेंटी सिक्स है।
एट्थ नंबर का जो डायग्राम है आपने देखिए यहाँ पर आपको कॉलन ज़्यादा है, पंक्तियाँ कम हैं, तो नंबर डाल दीजिए बस एक दो तीन, one two three four, multiply कर लीजिए, फोर ट्वेल्व हो जाएगा, four into three, two into three करें आप तो ये हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, टू इंटू वन कर लीजिए तो दो हो जाएगा, आप टोटल करेंगे इसमें आ जाएगा ट्वेंटी Square, ट्वेंटी varg हो जाएंगे इसमें। अगला देखते हैं, देखिए नाइन्थ नंबर का है जिसमें आपको बताया गया है, नाइन्थ नंबर में आपसे पूछा गया है Square कितने हैं, how many Square. तो सबसे पहले तो आप देखिए यहाँ पर Square के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये वाली जो आकृति अंदर की जो आकृति नज़र आ रही है हमें, ये वाली, इसके अंदर काउंट करिए आप Square, इसके अंदर काउंट करेंगे तो एक दो और ये कंप्लीट बनेगा आपका तीन, तो ये तीन Square है, ठीक है, अंदर की आकृति में। दूसरी आकृति देखते हैं, दूसरी आकृति जो है आपकी, दूसरी सेकंड आकृति जो है उसमें भी इसी तरीके से ये पूरा एक दिख रहा है आपको, ठीक है, और उसके बाद में आपका ये वाला और एक ये वाला, तो कितने हो गए आपके, इसमें भी एक दो और इसी तरीके से पूरा का पूरा प्लस थ्री। फिर उसके बाद में आगे चलते हैं, आगे चलेंगे तो फिर दोबारा से आगे उसी तरीके से आपको नज़र आ रहे हैं ये चीज़ें, ये पूरा है एक Square और उसके बाद में आपका ये टुकड़ा बनाया एक और ये एक, तो आपका ये हो जाएगा फिर से तीन, तो इसमें टोटल Square हो जाएंगे नाइन। टेंथ नंबर पे देखिए, टेंथ नंबर का जो है इसमें आप Square की काउंटिंग करेंगे तो सबसे पहले आप अंदर का ये जो है इसके अंदर Square काउंट कर लीजिए, इसमें आपके पांच Square होंगे। फिर उसके बाद में आप अगला देखते हैं तो यहाँ ये डायगनल लाइन ली हुई है, ये देखिए डायगनल है, क्योंकि ये डायगनल लाइन से कोई Square नहीं बनेगा, डायगनल लाइन से नहीं बनता है, तो इसका मतलब यहाँ पर एक ही Square होगा। और बाहर वाले में जो है उसमें आपके पांच Square हो जाएंगे, क्योंकि ये पूरा का पूरा यहाँ पर मिडिल, वो आपको मिडिल स्थान से दी हुई है लाइन, मिड से दी हुई है लाइन के, तो इसके टोटल करेंगे तो आपके टोटल Square हो जाएंगे ग्यारह। आगे देखते हैं, तो देखिए आगे बात करते हैं क्वाड्रिलेटर और इसके rectangles के बारे में। rectangle आपका होता है aayat, aayat के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो देखिए aayat जो है इसमें aayat में आपको, aayat में जब भी, भी आपको वैल्यू निकालनी होगी तो आपको देखना होगा कि aayat का मतलब क्या होता है। aayat का मतलब होता है आमने सामने की भुजाएं बराबर, और Square की मतलब होता है चारों भुजाएं बराबर। देखिए यहाँ पर अगर मान के चलो ये aayat है तो इसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर होंगी, ये वाली भुजा और ये वाली भुजा बराबर है, ये वाली भुजा और ये वाली भुजा बराबर है। अब उसके बाद में हम आपसे बात कर रहे हैं कि एक varg की डेफिनेशन देखते हैं, तो varg होता है जिसकी चारों भुजाएं बराबर हों, तो ये चारों भुजाएं बराबर है, तो इसको हम ये भी तो कह सकते हैं कि ये बिल्कुल varg वैसे ही दिख रहा है हमें, varg भी वैसे ही नजर आ रहा है aayat जैसा, क्यों, इसकी भी तो आमने सामने की भुजाएं बराबर हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि एक aayat कभी भी varg नहीं हो सकता, लेकिन एक varg को aayat माना जा सकता है। अब आपको देखो मैं क्यों बता रहा था ये बात, इसका रीजन था। यह देखिए ये जो भी, भी आपको ऐसे फिगर काउंटिंग के लिए दिया जाएगा और इसमें आपको rectangle aayat गिनने की बात करेंगे तो हम सबसे पहले तो इसमें rectangles के बारे में बात करने से पहले इसमें क्वाड्रेटर निकालेंगे और आपके चतुर्भुज, इन चतुर्भुजों को हटाने के बाद में इन चतुर्भुज में जो वैल्यू आएगी, चतुर्भुज का मतलब होता है आपके aayat भी होते हैं चतुर्भुज में, चतुर्भुज में आपके aayat और varg दोनों शामिल होते हैं, aayat और varg. अब आप सबसे पहले तो क्वाड्रिलेटर निकालिए, एक और दो नंबर डाल दीजिए इनके ऊपर और इनके नंबर को आपस में जोड़ दीजिए, इन रॉ को जोड़ दीजिए, कितने रॉ हैं उनको जोड़ दीजिए और आपकी पंक्तियों को, स्तंभ को जोड़ दीजिए। सबसे पहले रॉ को जोड़ देंगे हम तो ये तीन रॉ हो गई, तीन टोटल हो गया इसका, कॉलन का भी आपका कितना हो गया, तीन हो गया। आपस में इनका मल्टीप्लाई कर दीजिए तो थ्री इंटू थ्री करते ही आपका ये हो जाएगा नाइन। नाइन का मतलब क्या हुआ, चतुर्भुजों की संख्या। यहाँ पर नौ आए हैं चतुर्भुज। हमें पता है इसमें varg कितने हैं, varg निकालने का तरीका मैंने आपको बताया है, पंक्ति का स्तंभ, अंतिम पंक्ति का अंतिम स्तंभ से उसी तरीके से चलते रहेंगे, फिर उसी तरीके से चलता रहेगा पूरा। तो यहाँ पर जो aayat है, aayat निकालने हैं, aayat की वैल्यू, तो यहाँ पर पांच varg हैं तो aayat आपके कुल में आएंगे इसमें चार। यह आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा टिपिकल मामला होता है इसके अंदर aayat निकालने में। आप इसके अंदर भी इसी तरीके से निकालेंगे। अगला क्वेश्चन जो है एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, आप देखिए पूरा का पूरा टोटल कर दीजिए, ये दस हो गया, ये भी आपका कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। आपस में मल्टीप्लाई करिए, यहाँ पर जब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हंड्रेड बन जाएगा, टेन इंटू टेन हंड्रेड हो जाएगा। लेकिन ये हंड्रेड जो है चतुर्भुजों की संख्या है, इसमें चतुर्भुज जो बन रहे हैं aayat और आपके जो कि varg हैं शामिल, ठीक है। अब आप जब ये कर रहे हैं तो इसमें आप varg हटा दीजिए। varg का मतलब आपका फोर का मल्टीप्लाई फोर से, थ्री का मल्टीप्लाई थ्री से, टू का मल्टीप्लाई टू से और वन का मल्टीप्लाई वन से। जब आप इसको हटाएंगे तो हंड्रेड माइनस तो four into four sixteen, three into three आपका हो जाएगा नाइन, ट्वेंटी फाइव, फोर आपका ये हो जाएगा इसमें थर्टी, तो इसमें आयतों की संख्या होगी सत्तर। ये आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और टिपिकल भी है थोड़ा सा कि aayat किस तरीके से काउंट किए जाएंगे। इसमें सत्तर aayat होंगे, सेवेंटी aayat होंगे। अब अगला देखते हैं। देखिए बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में पूछा हुआ है। ये पहले तक आपका इसका दो हज़ार बारह से पहले इसका आंसर जो लिया जाता था वो लिया जाता था इसका आंसर इक्कीस, लेकिन उसके बाद में इसको चेंज कर दिया गया और इसके बाद में इसका आंसर लिया जाता है अब सोलह। अब देखिए ये सोलह कैसे है, सबसे पहले तो हम बात करते हैं इसमें aayat गिनने हैं तो आपको aayat हम वैसे बता देते हैं कि नॉर्मली आपका one two three four five six seven और एट, ये एट आपके aayat नज़र आ रहे होंगे आपको छोटे छोटे, तो ये आठ हमने aayat गिन लिए। फिर उसके बाद में आपके बड़े आयतों पे चलते हैं हम, तो ये वाला एक दिख रहा है आपको एक aayat, इसी तरीके से अगला ये, और इस तरीके से आप काउंट करेंगे तो चार aayat आपके बढ़ जाएंगे। फिर उसके बाद में आप बात करते हैं कि और इसके अलावा और कौन से aayat हैं, तो देखिए इसके अलावा ये वाला एक, एक ये होगा आपका, एक आपका ये होगा, और इसी तरीके से जब आप काउंट करेंगे अलग अलग तरीके से तो ये चार aayat और बढ़ जाएंगे। टोटल आयतों की संख्या इसमें हो जाएगी आपकी सोलह। आंसर कितना होगा सोलह। इसको याद रखिएगा, कई एग्जाम्स में बहुत बार पूछा हुआ है, इसको एग्जाम्स में काफ़ी एग्जाम्स में पूछा हुआ है, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि इसमें aayat कितने होंगे, तो देखिए इसमें एक भी aayat नहीं है, aayat एक भी नहीं होगा, पहले ही बता देता हूँ, ठीक है, क्योंकि aayat हमेशा 90 डिग्री का कोण लेके होता है, यहाँ पर 90 डिग्री का कोण नहीं बन रहा है। यहाँ पर निकल के आएंगे तो आपके सम चतुर्भुज आपके निकल के आएंगे, चतुर्भुज ही निकल के आएंगे, तो इसके बारे में बात कर रहे हैं। तो देखिए नंबर आप यहाँ पर नंबर डाल दीजिए सबका, और नंबर डालने के बाद में टोटल कर दीजिए सबको, तो ये हो जाएगा 15, ये हो जाएगा 21। आप जब इनका आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए, 315 इसके अंदर आपके चतुर्भुज हो जाएंगे, 315 चतुर्भुज हो जाएंगे, क्योंकि aayat और varg नहीं निकाले जा सकते, क्योंकि aayat में आपको पता है यहाँ का कोण 90 डिग्री, दो भुजाओं के बीच आपस का कोण कितना होता है, 90 डिग्री कोण होता है, इसीलिए तो इसमें aayat नहीं निकाला जा सकता 14 नंबर में। अब बात करते हैं हम Triangles में, Triangles किस तरीके से काउंट करेंगे आप। तो देखिए Triangles में Triangles को काउंट करने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि आपको पहले तो Triangles पता होने चाहिए कि आपको अगर triangle ऐसे टाइप्स जो हैं अलग-अलग तरीके के, वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन दी हुई है triangle में, एक लाइन के साथ में एक पैरेलल लाइन चल रही है। आप यहाँ पर देखिए ये लाइन है आपका समकोण tirbhuj बन रहा है, इसमें आपकी एक समकोण tirbhuj के साथ में एक लंब इस तरीके से अलग-अलग रेखाएं जो बनाई हुई हैं। जब आप इसके अंदर जब काउंटिंग करते हैं तो देखिए यहाँ पर बस आपको ये खाने गिनने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 और ये 8, तो इसमें 8 तक जा रहे हैं। जितनी लास्ट में जो पॉइंट आपका जो आ रहा है नंबर, वही आपके triangle की संख्या होगी, 8 आप इसके इसमें triangle होंगे। आप देखिए, आप इसको देख सकते हैं, आप बता देखिए आप, अ, कैसे आप इसको बता सकते हैं। अगर मान के चले ये लाइन अगर हट जाती है, ठीक है, तो देखिए ये वाली लाइन अगर हटा दें तो इस लाइन को हटा दें तो ये एक पूरा triangle बनेगा, ठीक है, एक काउंट तो था, दूसरा बन गया। फिर उसके बाद में इसी तरीके से ये वाली लाइन हट जाएगी तो ये तीसरा बन जाएगा, फिर इसके बाद में ये वाली लाइन हट जाएगी तो ये चौथा बन जाएगा। इसी तरीके से आप काउंट करते जाएंगे तो ये कंप्लीट बड़ा वाला triangle भी इसी में शामिल हो गया। तो लास्ट में आपका क्या बचेगा, ये वाला triangle बचेगा। तो इसमें triangle की संख्या कितनी हो गई, 8। अगला देखते हैं, देखिए अगले वाले में आप नंबर डाल दीजिए, ठीक है, नंबर डाल दीजिए इसमें भी 1 2 3 4 5, यहाँ पर इसको आधा मान लेते हैं, ये वाला पोर्शन इसका आधा ले लेते हैं, ठीक है, 5, और इसी तरीके से 1 2 3 4 और 5, टोटल अभी तक तो कितने हैं, 10, ठीक है। उसके बाद में अगर देखते हैं तो ये पूरा का पूरा एक triangle और बनेगा इस तरीके से, तो इसके तरीके से एक triangle और बनेगा, तो इसमें एक triangle और जुड़ जाएगा, तो इसमें टोटल हो जाएंगे 11। अगला देखते हैं, देखिए दोस्तों इस वाले में भी आपको उसी तरीके से नंबर डालना है, 1 2 3 4, फिर यहाँ पर भी आपको नंबर डालना है। तो इसी तरीके से 4 लाइन है, 4 इधर हैं, 4 इधर होंगे, 4 इधर होंगे, 4 इधर होंगे, तो ये हो जाएंगे 16 प्लस। अब बात आती है कि Triangles और कौन से बड़े, तो Triangles आपके बड़े हैं ये वाले, देखिए एक ये बनेगा, फिर दूसरा ये बनेगा, तो चार इस तरीके से तीसरा ये बनेगा, बिल्कुल बनेगा, ठीक है। आपके इस तरीके से तीन बन चुके हैं और उसके बाद में एक चौथा और बनेगा, तो आपके चार इधर और चार इधर, तो आठ और triangle हो गए। लेकिन अभी भी इसमें दो triangle और छूटे हुए हैं। दो triangle कौन से छूटे हुए हैं? ये वाला triangle जो कि आपने ये काउंट नहीं किया, एक ये triangle और एक ये वाला triangle, तो दो triangle और जोड़ दीजिए इसमें, तो आपका हो जाएगा इसमें छब्बीस triangle, ट्वेंटी सिक्स triangle हो जाएंगे। अगला देखते हैं। अब देखिए आगे बात करते हैं। अभी तक तो स्ट्रेट लाइन मिल रही थी हमें, लेकिन अब हमें अगर मान के चलें triangle के साथ में कोई एंगल बना के हुए लाइन दी गई हो, तो इस तरीके से ये देखिए एक लाइन बन रही है यहाँ पर। अब आप इसमें triangle गिनने बैठेंगे तो आप देखिए एक नंबर दो नंबर, क्योंकि एक triangle तो ये है, ठीक है, एक triangle ये है, ठीक है, दो हो गए। और इसके बाद में अगर देखते हैं तो ये कंप्लीट वाला एक triangle तीन हो गए, तो आप इसको तीन triangle हो गए। लेकिन अब इसका शॉर्ट क्या है तरीका, शॉर्ट आप जितने नंबर आपके बैठ रहे हैं उनको सबको जोड़ दीजिए। वन प्लस टू बराबर कितना हो गया, थ्री। यहाँ पर भी one plus two plus three, तो आपका कितना हो जाएगा, सिक्स इसके अंदर triangle हो जाएंगे। आगे बात करते हैं, देखिए ये इंपॉर्टेंट आकृतियाँ हैं जो आपको याद रखनी है, ठीक है। इसमें स्टार बना हुआ है, ये बड़ा triangle है एक पूरा, तो आप इसमें कैसे काउंट करेंगे, तो नंबर डाल दीजिए, बस आपको नंबर डालने हैं, बस सिक्स ये हो गए। और ये कंप्लीट वाला एक बड़ा triangle जो आपको दिखाई दे रहा है, एक ये और एक इसका उल्टा, तो इसमें टोटल triangle हो गए आपके आठ। डायरेक्ट आप याद रखिएगा इसके अंदर आठ होते हैं। इस वाले triangle के बारे में बात करते हैं कि ये जो छोटा स्टार जो बना हुआ है, ये टाइप दूसरा है स्टार का, तो इसके अंदर भी आप अगर याद करेंगे तो इसके अंदर सीधा याद करिए दस होते हैं, ठीक है। लेकिन अब इसको कैसे काउंट कर सकते हैं, तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ एक छोटा सा तरीका। ये बाहर आपको जो स्पेशल तरीके से ये दिख रहे हैं, तो ये triangle तो आपको नज़र आ रहे होंगे, पांच triangle हैं। लास्ट में अगर आपको मैं बात करता हूँ कि और कौन से triangle होंगे, तो देखिए यहाँ पर आप काउंट कर लीजिए, एक triangle तो ये वाला हो जाएगा आपका, ठीक है। उसके बाद में आप और देखेंगे तो ये दूसरा triangle आप इधर से आइए, ठीक है, इसका ये वाला triangle हो जाएगा। दोबारा आइए, तीसरा triangle आपका ये बन जाएगा, तीन हो गए। और फिर उसके बाद में फिर दोबारा आइए आप, ये वाला triangle एक आपने काउंट नहीं किया है तो ये वाला बन जाएगा एक triangle और। और उसके बाद में अगर आप बोलते हैं कि सर और कौन सा बचा, तो एक triangle आपने ये वाला नहीं लिया तो ये वाला, तो पांच triangle और बन जाते हैं, तो इसका टोटल कितना हो जाता है, दस। तो इसके अंदर आप याद रखिएगा दस triangle होते हैं। आगे बात करते हैं, देखिए कुछ स्पेशल आकृतियां हैं जो कि कई एग्जाम्स में पूछी हुई हैं। तो देखिए आप इसके अंदर वही आपको नंबर डालने हैं और टोटल करना है, वन टू थ्री फोर और फाइव। आप देखिए यहाँ पर अब जब नंबर डाला तो सबका टोटल करिए आप, इनका टोटल करेंगे आप, आपका फिफ्टीन होगा ऊपर, नीचे भी आपके इसी तरीके से फिफ्टीन हो जाएंगे triangle. इस तरीके से जो ये triangle बन रहे हैं दिख रहे होंगे आपको, तो पंद्रह और पंद्रह तीस। अब बात आती है कि इसमें अब आप Triangles और कौन से जोड़ सकते हैं। इसमें कोई भी ऐसा triangle नहीं है जो आपने छोड़ दिया हो, सारे triangle आपके काउंट हो चुके हैं इन पंद्रह के अंदर, ऊपर वाले पंद्रह में और नीचे वाले पंद्रह में। तो ये टोटल triangle कितने हो गए इसमें, थर्टी। लेकिन अब आगे बात करते हैं कि आप इसमें किस तरीके से आप काउंट करेंगे। देखिए ये आकृति और ये आकृति बिल्कुल लगभग सेम है, लेकिन इसके अंदर आप नंबर डाल दीजिए एक दो तीन, फिर यहाँ पर भी देखिए आप चार पाँच और छः, आप नंबर डाल दिए आपने सबके। नंबर डालने के बाद में आपको क्या करना है, टोटल करना है। ये हो गया ट्वेंटी वन, ठीक है, ऊपर की साइड, नीचे की साइड भी कितने हो गए आपके ट्वेंटी वन। लेकिन अब यहाँ देखिए, यहाँ बीच में एक सेंटर में लाइन नहीं थी, इस वाले में सेंटर में लाइन नहीं थी, लेकिन यहाँ एक सेंटर में लाइन दी हुई है, तो इससे भी एक triangle का निर्माण हो जाएगा और ये triangle बन रहा है आपका। तो इस तरीके से आपके कितने triangle और बन जाएंगे, तीन triangle इधर बढ़ेंगे, तीन triangle इधर बढ़ेंगे, तो ये ट्वेंटी सिक्स प्लस सिक्स आपके कितने हो गए ट्वेंटी सेवन। आपके दिमाग में अगर ये चीज़ आ रही है कि ऊपर की साइड सर आपने ये वाला कंप्लीट छोड़ रखा है, ये ट्वेंटी वन में पूरा शामिल हो चुका है, तो इसीलिए ट्वेंटी सेवन है इसके अंदर triangle. आगे देखते हैं, अब ये कुछ स्पेशल हैं जो कि आपको कैसे करने हैं, तो इसके बारे में हम बता देते हैं आपको कि ये डायग्राम जो होते हैं, देखिए आप याद रखिए, इस वाले डायग्राम में आपके होते हैं पांच triangle, ठीक है, इस वाले डायग्राम में होते हैं आपके तेरह triangle. लेकिन अब आप कहेंगे कि सर ये तो आपने बता दिया, लेकिन इसको करेंगे कैसे, याद करने का तरीका भी बिल्कुल बता देता हूँ मैं आपको। आप देखिए एक तरीका देखिए, सबसे पहले तो इसको गिन लेते हैं हम कि एक नॉर्मल तरीके से गिन के देखते हैं, एक, फिर ये आपको दिख रहा होगा दो, फिर तीन, फिर चार और एक कंप्लीट वाला पाँच। अब ऐसे काउंटिंग इस वाले में भी काउंटिंग करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा, और उसके बाद में और कोई आकृति बढ़ के आ जाती है तो भी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो हमें ऐसा नहीं करना, हम बस सीधा सा एक याद करते हैं तरीका। सबसे पहले तो देखिए इसमें कितनी है, रॉ मान लेते हैं, ये वाली लाइन खींची हुई है तो ये रॉ बना रही है, तो आपका एक और ये दो रॉ हो गई है ना, ठीक है। और उसके बाद में हम बात करते हैं एक सीरीज के बारे में। देखिए एक सीरीज याद रखिए आप, एक अगर एक में मैं दो जोड़ दूं तो कितना बनेगा तीन, तीन में अगर मैं तीन जोड़ दूं तो कितना बनेगा छः, छः में चार जोड़ दूं तो आपका कितना बनेगा दस, दस में अगर पाँच जोड़ दूं तो कितना बनेगा पंद्रह। ये इस तरीके से बढ़ती रहेगी सीरीज। अब आप बस आपको करना क्या है, तो आपको नंबर डालना है बस खाली। यहाँ पर आप क्या करेंगे, इसको सीरीज को एज it is लिखना है। कहाँ से लिखेंगे, यहाँ से। आपने लिखा एक और ये तीन, नंबर डालिए वन और थ्री, इनको जोड़िए। लेकिन एक चीज़ आपको याद रखनी होगी, वन थ्री है, वन और थ्री, एक तीन लिखा आपने, फिर उसके बाद में एक लिखा। इस वाली लाइन को छोड़ना है, सबसे नीचे के अंक को छोड़ना, उसके बाद में ऊपर वाले को पकड़ना वापस। ये हो गया। टोटल कितना हो रहा है, तीन और दो पाँच, पाँच ही triangle बैठ रहे थे इसमें। अब इसको एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर देखते हैं, तो यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ वाले में देखते हैं कि इसमें कैसे करेंगे। तो यहाँ पर भी आपको वही करना है, सीरीज लिखिए बस खाली आप one three five one three six, आप क्योंकि नंबर डाल दीजिए वन थ्री सिक्स इस तरीके से टोटल करिए, इसको टोटल करते चलिए six plus three plus one. अब इसको छोड़ दिया तो इसको वापस ले लीजिए आप, प्लस तीन बराबर कितना हो गया आपका तेरह। अभी मैंने आपको पहले ही बताया था इसमें कितने होते हैं तेरह। इसको बड़े वाले में करके देखें तो बड़े वाले में इसमें होते हैं सत्ताईस, आप याद रखिएगा इसमें होते हैं ट्वेंटी सेवन। ये आकृति कई बार पूछी हुई है। तो देखिए आप इसमें भी नंबर डाल दीजिए वन थ्री सिक्स और ये आपका हो जाएगा टेन। क्यों, एक एक लिखा तो एक में दो जोड़ दिए, तीन लिख दिए, तीन में तीन जोड़ दिए, छः लिख दिए, छः में चार जोड़ दिए, दस लिख दिए। अब आप इसको जोड़ना स्टार्ट करेंगे तो दस प्लस छः प्लस तीन प्लस एक। अब मैंने आपको बताया था सबसे नीचे का छोड़ना है तो इसको छोड़ दीजिए, इसको पकड़ लीजिए वापस और इसको वापस ले लीजिए। प्लस का हो जाएगा सिक्स प्लस वन बराबर टोटल कितना हो गया आपका ट्वेंटी सेवन। ये इंपॉर्टेंट इमेज हैं, काफ़ी इमेज आपको मैंने जो बताई हैं ये आपके ट्वेंटी सिक्स इमेज के बारे में बात करी थी और ये काफ़ी एग्जाम्स में पूछी हुई इमेज है जो कि बेसिक है आपके लिए। बाद में जब हम इसका अभी एक लास्ट पार्ट बनाएंगे तो उसमें हम आपसे आपके जो पुराने पेपर्स के अंदर जो एग्जाम्स के अंदर जो क्वेश्चन आए उनके बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन था। आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।